नमस्ते अंकल जी कैसे हैं आप बगवान का लाग लाग शुक्र है कि आप ठीक है अरे थैंक्यू मद बोलिया अंकल जी आपके कितने हसान है हमारे उपर फिर आप चाहे मुझे गुंडा समझ लीजिए या मवाली समझ लीजिए पर आपकी इज़त हमारे लिए बहुत जीया सईजोनाब ने ये कारणामा हमी ने किया समझाया था आपको कि ये जिम्मेदारी जमीन जायदात मेरे नाम कर लीजिए बर आप आप ठैरे हरीष चंद्रवादी जो सच से हिलेंगे नहीं चाहे जान चली जाए साला हमें पैदा भी छे महिने में हो था सब ने सोचा हम मर जाएंगे हम बच गए पर अंकल जी अगली बार आप नहीं बच चाहे